हेलो बच्चों, welcome to the YouTube channel of Chem Crush. तो आप लोग कैसे हैं? सुनो ज़रा, <clears throat> इस वीडियो में अभी जो हमारा जो lecture series चल रहा है class 9th science Matter in Our Surrounding chapter number 1, ठीक है, जिसमें मैंने और भी कई सारी वीडियो अपलोड कर दी है, आप playlist चेक कर लो अगर आपको बेसिक कंसेप्ट समझना है। अभी इस वीडियो का क्या टॉपिक है, जो आपकी NCERT से जो भी क्वेश्चंस निकलते हैं Solid, Liquid, Gas से, ठीक है, ये टॉपिक को मैंने पिछली वीडियो में आपको समझा दिया है। और इस वीडियो में जो प्रॉपरली जो बेसिक जो क्वेश्चंस बनते हैं उसको क्वेश्चन के फॉर्मेट में समझाना, ना कि प्रॉपर टॉपिक, ठीक है, ता, ताकि चीज़ें और मोर क्लियर हो। तो ज़रा शुरू करते ज़रा यहाँ पे ध्यान से देखो, यहाँ पे मैंने क्वेश्चंस लिखे हैं। तो ये देखो, ये तीन क्वेश्चन तो जो है आपके Solid से हैं, ठीक है, उसके बाद यहाँ से Liquid से लेके ये बाकी ये तीन क्वेश्चन जो है Liquid से है, और ये बाकी के तीन क्वेश्चन ये गैस से। तो there are, uh, three three question from each section, that is Solid, Liquid and Gas. So total of 9 question I, I, I will be discuss with you. तो सो स्टार्ट करते हैं जरा। पहला, why solids are break under force. कहता है कि Solid टूट क्यों जाता है अगर Solid पे अगर अंडर फोर्स अप्लाई करें, है ना। जैसे मान लो इसको दबाने की कोशिश कर रहे हैं या फिर बहुत ज़्यादा हैमर से इसको हिट करेंगे तो टूट जाएगा। कारण क्या है? कारण ये होता है कि ये रिजिड होते हैं, ये रिजिड होते हैं। रिजिड वो रिजिड क्या होता है? रिजिड का मतलब इनकी ना शेप जो है वो फिक्स है, इनकी शेप ना फिक्स होती है, शेप चेंज नहीं होती है। अगर फिर भी आप ज़बरदस्ती इस पर फोर्स अप्लाई करोगे तो क्या होगा, बेचारा टूट जाएगा, है ना। दो लोगों की दोस्ती बहुत स्ट्रांग है लेकिन दोस्ती टूट नहीं रही, तो आप फिर भी बहुत ज़्यादा उसको उकसाओगे, दोस्ती टूट जाएगी फाइनली। तो वही चीज़ है, तो रिजिड है, रिजिड है इसलिए जो है आप इस पर एक्स्ट्रा फोर्स वोर्स अप्लाई करते हो तो ये फाइनली क्या हो जाता है, ये ब्रेक कर जाता है। मज़ेदार चीज़ें हैं, आप जो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ठीक है। तो आगे चलते ज़रा, आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। रबर बैंड देखते हैं। रबर बैंड, कोई रबर बैंड होता है, आपको अगर उसको आप खींचोगे तो एक्चुअली में उसका शेप होता तो जाए, लेकिन वो एक इलास्टिसिटी होती है उसमें, एक, एक वर्ड आता है इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी की वजह से आप जब उसको, आप उसको खींच के फिर छोड़ दो तो वापसी वो अपनी शेप को रीगेन करती है ड्यू टू द इलास्टिसिटी। उस, उस जो प्रॉपर्टी का नाम होता है elasticity. Due to the elasticity of a rubber when external force applied is removed then it will regain its shape. वो वापसी अपनी शेप को रीगेन कर लेता है रबर बैंड, ठीक है। तो इसमें यही है कि रबर बैंड पे आप फोर्स लगाओ, आप खींच स्ट्रेच हो जाएगा, लेकिन जैसे उसको छोड़ो वो वापसी जैसा पहले था वैसा ही हो जाएगा, ठीक है। स्पॉन्ज, स्पॉन्ज पता ही होगा आपको, स्पॉन्ज में ना, स्पॉन्ज में स्मॉल होल्स होते हैं। इसमें क्या होते हैं, माइन्यूट होल्स होते हैं, Minute holes. इन माइन्यूट होल्स में क्या होता है, एयर ट्रैप हो जाती है, और जब आप इसको दबाते हैं तो वो जो एयर बाहर निकल जाती है तो वो कंप्रेस हो जाता है। इसकी वजह से ये कंप्रेस, एयर जो है एग्जिट, और ये क्या हो जाता है, कंप्रेस हो जाता है। ये तीन चीज़ें बहुत अच्छी चीज़ें हैं और ये Solid में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, ये can be ask in the question, important questions, ठीक है। और कंसेप्चुअल भी बहुत अच्छी चीज़ है, ठीक है। अगर किसी चीज़ में कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट करके इसके बारे में पूछ सकते हैं। Why liquid flow, next liquid flow क्यों होता है? अब देखो लिक्विड और गैस मैंने बताया है पिछली वीडियो में, आप देख सकते हैं। ये नॉन रिजिड होते हैं। ये क्या होते हैं? नॉन रिजिड, नॉन रिजिड, इसी को मैं बोलता हूँ फ्लूइड। तो फ्लूइड वो चीज़ें होती है जो कि फ्लो कर पाती है। एक्चुअली में वाई लिक्विड फ्लो, क्योंकि इसका जो शेप जो है वो फिक्स नहीं है, शेप फिक्स नहीं है, शेप फिक्स नहीं है, शेप फिक्स नहीं है, और इसका नेचर कैसा है, it's non rigid in nature, that is why it flow whenever put, मतलब अगर ये खुले में छोड़ दो तो इसको, ठीक है, आप फर्श पे डालो तो फैल जाएगा, ठीक है, ऐसा कंपैक्ट नहीं रहेगा। अब उसके बाद इस डिपेंड करता है कि इसकी डेंसिटी वगैरह क्या है। डेंसिटी अगर आ, बहुत ज़्यादा है तो वो काफ़ी ज़्यादा कंडेंस रहेगा। जैसे कि शहद है, शहद बिल्कुल नहीं, घी, शहद, वाटर, सबकी डेंसिटी अलग अलग, तो डिपेंडिंग अपॉन दैट कौन कितना ज़्यादा फ्लो करेगा। तो मेनली ये फ्लो करता क्यों है, क्योंकि it is of non rigid nature, क्योंकि ये नॉन रिजिड है या फिर फ्लूइड है, इसलिए ये फ्लो कर पाता है। वन मार्क क्वेश्चन में आ गए, तीन मार्क्स में ये सब नहीं पूछते हैं। अब जरा ये देखो, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, एक्वाटिक लाइफ होता क्या, जरा इधर देखो इस तरीके से। लेट अस सपोज ये देखो, ये है समुद्र, ठीक है, ये समुद्र का समुद्र में ये पानी है, ठीक है। आपने कभी सोचा है कि ये जो इसके अंदर जो मछलियाँ जो रहती है बेचारी, मछलियाँ सांस कैसे लेती होगी, मछलियाँ सांस कैसे लेती है, इसको ऑक्सीजन कहाँ से मिलता है? क्या ऑक्सीजन पानी में ही होता है कि एच टू ओ का ऑक्सीजन ले लेता है? नहीं, ऑक्सीजन एक्चुअल में डिज़ोल्व होता है। जो ये जो है ना ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, ये जो है ना ये डिज़ोल्व होते हैं पानी में, ठीक है, ये ना ऑक्सीजन डिज़ोल्व होते हैं। तो लिक्विड के अंदर कोई भी चीज़ डिज़ोल्व हो रहा है, चाहे Solid या लिक्विड या गैस, यहाँ पे ये तीनों गैस है, तो इसको बोलते हैं diffusion of a gas in the liquid. अब इसी की वजह से, डिसॉल्व ऑक्सीजन की वजह से, किसकी वजह से बेटा जी, बहुत अच्छी बात है, डिसॉल्व ऑक्सीजन, डिसॉल्व ऑक्सीजन, ये जो ऑक्सीजन जो अंदर में डिसॉल्व हो गई है ना, अंदर में जो ऑक्सीजन डिसॉल्व हो गई है, यही ऑक्सीजन जो है फिश वगैरह जो है लेती है, ये अपने सांस लेने में जो रेस्पिरेशन में यही सब ऑक्सीजन जो है यूज़ करती है। ये मछली अंधी हो गई है <laughs> इस मछली, प्यारी मछली की आंख बना देते हैं ऐसे, तो डिसॉल्व ऑक्सीजन की वजह से ही जो बेटा जी एक्वाटिक लाइफ सर्वाइव कर पाता है, due to the dissolve oxygen aquatic life जो है वो सर्वाइव कर पाता है। और डिसॉल्व ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डिसॉल्व कैसे होगा? इस प्रोसेस का नाम है फ्यूज़न। इस प्रोसेस का नाम क्या है? फ्यूज़न। यहाँ पे मैंने करके दिखाया इस तरीके से प्रॉपरली ये डिसॉल्व। कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा, लो भाई कार्बन डाइऑक्साइड भी डाल देते हैं। तो इस तरीके से जो गैसेज जो होती है ना डिसॉल्व होती है, लेकिन सॉल्युबिलिटी उतनी ज़्यादा नहीं होती, तो उतना कम ही जो है ऑक्सीजन डिसॉल्व होता है। सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा होता है, गर्मियों में कम होता है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने से सॉल्युबिलिटी घट जाती है, ठीक है। ये चीज़ है rate of diffusion of solid liquid gas in liquid. अब यही है कि देखो आ, गैस इसके अंदर डिसॉल्व हो रहा है, लिक्विड देखो वाटर के अंदर में वाटर डिसॉल्व, मतलब वाटर के अंदर में कोई दूसरा लिक्विड, वाटर के अंदर गैस और वाटर के अंदर Solid. सबसे ज़्यादा कौन जल्दी से डिसॉल्व होगा? तो लिक्विड। लिक्विड के अंदर लिक्विड बड़े आराम से घुल जाता है, उसके बाद गैस, गैस सबसे कम होता है और बीच में आएगा Solid. तो यहाँ पर अगर देखो रेट ऑफ डिफ्यूज़न, तो रेट ऑफ डिफ्यूज़न में सबसे तेज़ी से करेगा लिक्विड, उसके बाद Solid और उसके बाद गैस। ये है रेट ऑफ डिफ्यूजन, ठीक है, रेट ऑफ डिफ्यूजन। तो <clears throat> हम क्या देख रहे हैं, ध्यान देना इस बात को, in liquid, solid solid liquid वो सब नहीं, लिक्विड के अंदर में जो डिसोल्यूशन है, लिक्विड के अंदर लिक्विड, लिक्विड के अंदर गैस, लिक्विड के अंदर में Solid, तो सबसे तेज़ी से जो लिक्विड मिक्स होगा वो लिक्विड है, देन Solid देन गैस। बात समझ में आ रही है, एकदम ज़बरदस्त समझ में आ गई होगी, मुझे पूरी उम्मीद है इस बात की। उसके बाद देखते हैं कंप्रेसिबिलिटी। अब कंप्रेसिबिलिटी लास्ट वीडियो आप अगर देखोगे तो कंप्रेसिबिलिटी मैक्सिमम होती है, compressibility maximum for gas. Gas की कंप्रेसिबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है, गैस को काफ़ी हद तक जो है कंप्रेस किया जाता है। इसी का नतीजा है C N G and L P G, C N G and L P G. L P G आपको पता है कि डोमेस्टिक गैस है, है ना, ये इसको घरों में जो है कुकिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। Liquefy petroleum gas, liquefy petroleum gas, और ये होता है compressed, compressed natural gas, compressed natural gas, ठीक है। तो इसी की वजह से इसको जो है हम लोग यूज़ कर पाते हैं, ठीक है। इतनी ज़्यादा कंप्रेसिबिलिटी है, बहुत ज़्यादा कंप्रेस है ना, इतना सारा गैस को आप देखते हो सिलेंडर वगैरह में इतना पैक कर दिया जाता है। और इवन जो और हाँ मेडिकल ऑक्सीजन यहाँ पे वो भी ऐड कर लेना, मेडिकल ऑक्सीजन, मेडिकल ऑक्सीजन का जो सिलेंडर होता है उसके अंदर भी क्या है, वो भी हाई प्रेशर पे उसको ना ऐसे कंप्रेस कर दिया। जब भी तो मेडिकल ऑक्सीजन का सिलेंडर पता है पचास किलो का होता है, छोटा सिलेंडर इतना बड़ा पचास किलो का, उसके अंदर कितना गैस को कंप्रेस कर दिया जाता है, यू कांट इवन इमेजिन। बहुत ज़्यादा भारी होता है मेडिकल ऑक्सीजन। अभी कोरोना में बहुत ज़्यादा उसका क्राइसिस भी चल रहा है, तो medical oxygen is very heavy, ठीक। नाउ तो इस तरीके से सीएनजी और एलपीजी का कंसेप्ट यही कि due to the high compressibility of gas it can be compressed into CNG और LPG, which is used in the L-, LPG is used in the domestic house और CNG is used in the automobile vehicle mainly, ठीक है, मेनली सीएनजी ही यूज होता है। Smell of a food, food, food. अब जो इस, जो फूड का जो पार्टिकल्स होता है स्मेल वाला, अरोमा बोलते हैं उसको। तो अरोमा जो होता है ना, अरोमा जैसे जहाँ पे फू-, खाना बन रहा है ना, सपोज करो कि ये देखो इधर, सपोज करते हैं कि यहाँ पे इसमें इस, इस कंटेनर में जो है खाना बन रहा है, तो ये फूड पक रहा है, फूड सूट से ना जो ये निकलती है ना, अरोमा निकलती, क्या निकलती है, अरोमा। जो अरोमा के जो पार्टिकल्स होते हैं ना, यहाँ पे एयर पार्टिकल्स में मिक्स हो जाते हैं। यहाँ पे इस तरीके से ये देखो, मैं इस तरीके से ये, ये देखो, ये है एयर पार्टिकल आसपास में, ठीक है, ये है हमारे air particles, this is our air particles. और इस एयर पार्टिकल्स में क्या हुआ, एयर पार्टिकल्स में जो अरोमा के पार्टिकल है ना, ये मिक्स हो जाते हैं, ठीक है, और मिक्सिंग बड़ी तेज़ी से होता है, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर ज़्यादा होता है, टेम-, टेम्परेचर ज़्यादा तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा, और काइनेटिक एनर्जी मिक्सिंग ज़्यादा, इसलिए जब, अ, गर्म फूड बन रहा होता है या फिर गर्म खाना जो होता है उसकी स्मेल दूर तक जाती है, क्योंकि मिक्सिंग वगैरह तेज़ी से होता है तो ये ज़्यादा दूर तक फ्लो कर पाता है। ऑन दी अदर हैंड जो <clears throat> कोल्ड फूड है, सिंपल ऐसे रखा हुआ है नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे, तो उसकी स्मेल ज़्यादा दूर तक नहीं आती है, इसका कारण यही है, ठीक है। तो ये सारा का सारा डिफ्यूज़न का कंसेप्ट है यहाँ पे, ठीक है। डिफ्यूज़न ज़्यादा तो दूर तक उसकी स्मेल आएगी, डिफ्यूज़न कम तो उसकी स्मेल कम दूर तक आएगी। Mixing of two gas, mixing of two gas को ही क्या बोलते हैं, डिफ्यूज़न बोलते हैं। देखो इस तरीके से मैं यहाँ पे एक केस लेके समझा ही देता हूँ प्रॉपरली। ये देखो, जैसे मान लो कि ये कंटेनर है, इस कंटेनर में यहाँ पे बैरियर है, तो एक तरफ तो ये ब्लैक वाली गैस है, देखो कितने, तीन पाँच छः सात आठ नौ दस बारह तेरह चौदह, फिफ्टीन पार्टिकल्स है इसके, और ठीक है ये पार्टिकल्स है। जैसे आप ये बीच का जो बैरियर है इसको आप हटाते हैं, इसको जैसे ही आप हटाते हैं तो क्या होगा, ये होगा पार्टिकल्स इधर उधर भागेंगे एकदम ज़बरदस्त भयानक तरीके से। तो है ना 15 पार्टिकल जो ब्लैक के ये रहे, 4 5 6 7 8 9 10 12 13, ठीक है। तो ये तो मतलब इस तरीके से होमोजीनियसली जो मिक्स हो जाएगा, इस तरीके से होमोजीनियसली प्रॉपरली मिक्स हो जाएगा। इसी प्रोसेस को बेटा जी बोलते हैं क्या, फ्यूजन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, फ्यूजन बोलते हैं। तो मिक्सिंग ऑफ टू गैस या mixing of gas in liquid, oh sorry mixing of two gas is called fusion, ठीक है। वहाँ पे भी मैंने समझाया था जब स्टार्ट किया था कि दो अलग-अलग मैटर के पार्टिकल अगर मिक्स हो रहे थे that is called the fusion, ठीक है। जैसे उस समय मैंने लिक्विड के अंदर में गैस को डिजॉल्व करके दिखाया था, तो वो भी क्या है, फ्यूजन। लिक्विड के अंदर लिक्विड का डिजॉल्व होना वो भी फ्यूजन ही है एक तरह से, एक तरह से। लेकिन एक्चुअल फ्यूजन की बात करेंगे ना तो प्रॉपरली वो होता है गैस के केस में, ठीक है। अब डिपेंड करता है कि ये वाला ज़्यादा उधर भागेगा कि ये वाला ज़्यादा इधर आएगा, इनके जो, इनका जो, आ, वेट वगैरह कितना, उस सब चीज़ों पर डिपेंड करता है। होपफुली ये सारे जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इसको आप क्वेश्चन के फॉर्म में अपने नोटबुक में कर सकते हैं और सब पे एक शॉर्ट नोट्स बना सकते हैं। ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है। मैं मतलब मजाक नहीं कर रहा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप इसको जो पॉइंट वाइज आप नोट्स बनाएंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इवन यहाँ से तो हिंट आपको मिलेगा, मैं, मैं क्या दे रहा हूँ, सिर्फ हिंट दे रहा हूँ, बाकी तो आपको पढ़ना ही है इसके बारे में, ठीक है। तो अब जो हमारे जो इस चैप्टर में रह गया, देखो स्टेट्स ऑफ मैटर कैसे अपना जो चेंज होता है, एक तो वो इवापोरेशन और जो टेम्परेचर और रिलेशन बिटवीन डिग्री सेल्सियस हो रही है, मतलब दो वीडियो या तीन वीडियो और आएगी इस चैप्टर की और ये चैप्टर तुम्हारा फिनिश, ठीक है। आप देख ही रहे हो 10 12 13 मिनट का मेरा एक वीडियो होता है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप लोगों को बस एक ही काम है, चैनल को सब्सक्राइब करो और शेयर करो, ठीक है। तो thank you, thank you so much.